आज मैं आप लोगों के लिए ice cream की ऐसी recipe लाई हूँ जो कि sugar free होगी। तो उन लोगों के लिए आइडियल है जो ice cream की ऐसी recipe जानना चाहते हैं जो कि sugar free हो, जिसमें सिंपल क्रीम भी ना यूज़ हो, व्हिप्ड क्रीम भी ना यूज़ हो, किसी बीटर का इस्तेमाल ना करें, हम इसमें कोई एग वगैरह यूज़ ना करें। ये बिल्कुल वही healthy ice cream की recipe है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये देखिए बिना क्रीम के भी कितनी ज़्यादा क्रीमी और स्मूथ है। तो चलते हैं ice cream की recipe की जानिब। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel kitchen with zam. तो आप सभी जानना चाहते होंगे, आप में से अक्सर लोग ऐसे होंगे जो sugar free ice cream को जो है वो घर में बनाना चाहते होंगे। बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं, या फिर अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं तो तब भी आप जो है वो healthy ice cream recipe जानना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो अदद बड़े साइज़ के केले ले लिए हैं और उनको इस तरह से मैंने स्लाइस में कटिंग कर लिया था। अगर आपके केले जो हैं वो साइज़ में बड़े नहीं हैं तो आप तीन अदद केले ले सकते हैं। और इसके बाद स्लाइस में कटिंग करने के बाद इसको मैंने तकरीबन चार से पाँच घंटे के लिए जो है फ्रीज़र में रख देना है। अब यहाँ पर आपने टाइम में कंजूसी नहीं दिखानी कि आप दो घंटे के लिए इसको फ्रीज़र में रखें और आप जो एक्सपेक्ट करें कि आपको रिक्वायर्ड रिज़ल्ट मिल जाएंगे, तो वो नहीं होगा। तो जो टाइम मैं आपको बता रही हूँ आपने उतने टाइम के लिए इसको फ्रीज़र में रख देना है। अब इसको मैंने फ्रीज़र में रख दिया था तकरीबन चार से पाँच घंटे के लिए। दूसरी तरफ मैंने पंद्रह से बीस अदद बादाम लिए थे और उनको मैंने ओवरनाइट जो है भिगोने के लिए रख दिया था। ओवरनाइट जब आप इसको भिगोएंगे ना तो आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा इस ice cream का। तो प्लीज़ ये सारी टिप्स जो हैं वो साथ साथ फॉलो किया कीजिए, तभी आपको रिक्वायर्ड रिज़ल्ट मिलेंगे। अब इनको मैंने अगले दिन जो है वो इनका पानी जो है वो फेंक दिया था और इसका स्किन जो थी वो बादाम की मैंने रिमूव कर दी थी। अब यहाँ पर हमारे फ्रोज़न बनानास भी रेडी हैं और ये जो बादाम थे जिसकी स्किन रिमूव की थी। तो अगला स्टेप हमने क्या करना है कि मैंने ब्लेंडर लिया था और उसमें मैंने आधा कप के बराबर जो है वो पानी डाल दिया है। अब इसमें आधा कप पानी डालने के बाद मैंने ये जो बादाम थे पंद्रह से बीस अदद जिनकी स्किन रिमूव कर ली थी वो इसमें डाल देने हैं। तो बेसिकली हमने जो है वो आलमंड मिल्क रेडी करना है और उसी से ये ice cream बनेगी। इसको तकरीबन आपने जो है वो चार से पाँच मिनट के लिए ब्लेंडर को चलाना है ताकि अच्छा सा जो है ना ये आलमंड मिल्क जो है वो रेडी हो जाए। यहाँ पे मैंने जो है ब्लेंडर को फुल स्पीड पे चलाया था तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। देखिए अच्छा सा जो है आलमंड मिल्क रेडी हो चुका है। अब ये जो फ्रोज़न बनानास थे ये हमने इसमें शामिल कर देने हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मीठी कैसे होगी और इसमें हम जो है वो कोई शुगर वगैरह कुछ भी, शक्कर वगैरह कुछ भी ऐसी चीज़ ऐड नहीं कर रहे, तो हम इसको जो है वो डेट्स के ज़रिए मीठा करेंगे। यहाँ पर मैंने तीन से चार अदद जो है वो खजूरें ली थी और उसकी जो है वो मैंने गुठली है वो अंदर से निकाल ली थी। ये देखिए ये भी मैंने साथ ही शामिल कर देनी है जब केले डालने हैं। और साथ ही मैंने दो से तीन ड्रॉप्स हैं इसमें वनीला एसेंस के ऐड कर दिए। तो ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो कीजिए, नहीं करना चाहते तो स्किप कर दें। अच्छे से अब इसको हमने मज़ीद ब्लेंड करना है इतनी देर के लिए कि इसका स्मूथ सा जो है वो टेक्सचर हो जाए।
तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाती चलूँ कि इस तरीके से इसका टेक्सचर होगा, बहुत ज़्यादा ये लिक्विड ही भी नहीं होगा। ये देखिए अभी से आपको ये क्रीमी सा लग रहा होगा। तो अब मैंने जो है इसको कंटेनर में निकाल के और इसके ऊपर थोड़े से मैंने नट्स गार्निश कर दिए थे। आप लोग अपनी चॉइस के जो है वो नट्स इसके ऊपर डाल सकते हैं। और इसको मैंने ओवरनाइट जो है वो फ्रीज़ होने के लिए रख दिया था। तो है ना मज़ेदार और आसान सी recipe, और इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं गई है जो अगर आप जो है वो ऐसी ice cream खाना चाहते हैं जिसमें क्रीम ना हो, एग ना हो, या फिर आपको बीटर यूज़ करना ना करना पड़े तो आप जो है वो ice cream खाना चाहते हैं। sugar free पेशेंट के लिए भी बेहतरीन है और जो लोग जो है वो डाइटिंग कर रहे होते हैं उनके लिए भी ये बेहतरीन recipe है। अब मैंने इसको जो है फ्रीज़र में रख दिया था फ्रीज़ होने के लिए। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने ice cream को ओवरनाइट फ्रीज़ होने के लिए रख दिया था और अब अगले दिन मैं आपका जो है ये वीडियो बना के दिखा रही हूँ स्कूप की मदद से भी कि ice cream कितनी ज़्यादा क्रीमी है और इसका टेक्सचर जो देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा स्मूथ है। और इसमें सारे इंग्रेडिएंट ऐसे डले हैं जो आपके हेल्थ के लिहाज से जो है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। तो आप अगर ऐसी recipe जो है वो ice cream की ढूंढ रहे थे तो आज ही से जो है इसको ट्राई कीजिए और फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। बहुत मेहनत और कोशिश से आप लोगों के लिए रेसिपीज़ जो है वो बनाती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ice cream की ये recipe जो है पसंद आएगी। recipe पसंद आई है लाइक और शेयर करना बनता है, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।